हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए JEE Advanced 2013 का ऑर्गेनिक chemistry से पूछा गया बहुत ही आसान क्वेश्चन आज हम सोल्व करने वाले हैं। So let's start. पूछा गया है कि आपके पास ये हैलाइड्स दे रखे हैं आपको, एल्काइल हैलाइड्स, इनमें से कौन सबसे ज्यादा अल्कोहलिक केओएच के साथ फास्टली रिएक्ट करेगा। पहले मैं बता दूं, अल्कोहलिक केओएच के रोल में हमारे पास जो ये हेलोजन है ये बाहर निकल जाती है और उसके साथ कोई एक हाइड्रोजन भी बाहर निकल जाती है और एल्कीन बनती है। बच्चे क्या बनती है? एल्कीन। एक छोटा सा एग्जांपल मैं दे दूं आपको यहाँ पर, C H three C H two C L में यदि आप अल्कोहलिक केओएच डालते हो तो देखिए यहाँ से हेलोजन, यहाँ से कार्बन पे से हाइड्रोजन हटा दीजिए तो बन जाएगा C H two double bond C H two. मतलब जो फाइनल प्रोडक्ट है वो हमारे पास क्या बनेगा, यहाँ पर एल्कीन्स बनेंगी। क्या बनने वाली है? एल्कीन्स। It means इसके अंदर अल्कोहलिक केओएच डालूंगा तो भी एल्कीन बनेगी, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी। अब हमें बताना है कि किसके अंदर एल्कीन फास्ट बनेगी, मतलब जल्दी बनेगी। तो ऑप्शंस हमारे पास ये हैं। अब बताइए, मैं आपको ये बता दूं, मैं आपसे कहूं कि भैया आप किसी नौकरी पे और नौकरी छोड़ के दूसरी नौकरी पे चले जाओ, तो दूसरी नौकरी पे आप कितना जल्दी जाओगे, क्या ये इस बात पे डिपेंड नहीं करेगा आपको कि उस दूसरी नौकरी में आपको कितनी स्टेबिलिटी मिल रही है या कितनी सैलरी मिल रही है, यस और नो। तो इसका मतलब इनसे जो बनने वाले प्रोडक्ट हैं वो जितने ज़्यादा स्टेबल होंगे उसी केस में रिएक्शन सबसे ज़्यादा फास्ट होगी। चलिए एक बार सभी के केसेस में हम प्रोडक्ट बनाकर देख लेते हैं। यहाँ पर है मेरे पास अल्कोहलिक केओएच, तो देखिए यहाँ से बच्चे आ जाएगी हेलोजन और यहाँ पर जो हाइड्रोजन एटम है ये चला जाएगा, यहाँ से हाइड्रोजन लगी हुई है ना यहाँ से, ये ब्रोमीन के साथ बाहर चली जाएगी। तो यहाँ पर आंसर आएगा बच्चे हमारे पास एल्कीन का, ये आ जाएगा डबल बॉन्ड और ये कुछ आ जाएगा इस तरह से, ये वाली एल्कीन हमारे पास बनेगी। यहाँ ये यहाँ से जाएगी हेलोजन, तो इसके आस पड़ोस में कार्बन कौन सा, ये यहाँ से जाएगी हाइड्रोजन। जब हम इसमें क्या डालेंगे, अल्कोहलिक केओएच, तो यहाँ जो एल्कीन बनेगी वो बनेगी हमारे पास कुछ इस तरह से, ये वाली एल्कीन। ठीक, यहाँ पर देखिए यहाँ से ब्रोमाइड आयन बाहर जाएगा तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन लगी हुई है ये वाली चली जाएगी, तो हमारे पास आ जाएगी एल्कीन ये वाली। अब यहाँ से जब ब्रोमाइड आयन जाएगा तो यहाँ जो एल्कीन बनेगी वो बनेगी हमारे पास ये। क्लियर? तो इन एल्कीन में देखते हैं सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन सी है। तो देखिए वो वाली एल्कीन सबसे ज़्यादा स्टेबल होती है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा होती है। जैसे देखिए यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पर मिथाइल ग्रुप है, यहाँ मिथाइल ग्रुप है और यहाँ पर क्या है, हाइड्रोजन। तो इस एल्कीन के रिस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन काउंट करो कितनी है, तीन, तीन छः और तीन नौ, यहाँ पर है नाइन अल्फा हाइड्रोजन। यहाँ पर चेक करो ये कार्बन, ये कार्बन, यहाँ पर है सी एच थ्री, यहाँ पर है सी एच थ्री, तो तीन और तीन छः अल्फा हाइड्रोजन है। यहाँ पर भी मिथाइल है, यहाँ पर भी मिथाइल है, तो छः अल्फा हाइड्रोजन यहाँ आ जाएंगी। यहाँ पर कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है।
तो सबसे स्टेबल बताइए कौन सी एल्कीन बन रही है आपके पास, यस और नो में आंसर दें भैया आप। सबसे स्टेबल एल्कीन बन रही है हमारे पास ये वाली है, तो इसका मतलब जो फर्स्ट है वो सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा। तो फर्स्ट किस किस में है, ए में, बी में और डी में, तो इसका मतलब सी ऑप्शन हमारे पास चला गया है। ठीक है, सबसे कम रिएक्टिव कौन सा होगा, ये फोर्थ, फोर्थ होना चाहिए सबसे कम रिएक्टिव, तो इसके पीछे तो फोर्थ है ही नहीं, तो ये ऑप्शन भी चला गया। तो अब हमारे पास अखाड़े में बच गए हैं दो पहलवान, ए और बी। इसका मतलब डाउट हमारे पास जो आ रहा है वो यहां पर आ रहा है कि सर यहां पर जो एल्कीन बनी है ये तो दोनों ही सेम एल्कीन है, सेम एल्कीन है तो इनकी स्टेबिलिटी भी सेम रही होगी, तो स्टेबिलिटी सेम है तो सर अब हम रिएक्टिविटी किस बेस पर देखेंगे, तो ध्यान टेंशन मत लीजिए, यहां पर रिएक्टिविटी दी जाएगी, देखी जाएगी कि आपके पास हेलोजन एटम कौन सा है, अब हेलोजन एटम कौन सा है, यहां पर क्लोराइड आयन है, यहां पर कौन है, ब्रोमीन हेलोजन है। तो हमेशा क्लोरीन के कंपैरेटिवली जो ब्रोमीन की बॉन्ड क्लीवेज है वो फास्ट होगी, इट मीन्स जो ब्रोमाइड आयन होगा वो ज्यादा रिएक्टिव होगा यहाँ पर, मतलब ब्रोमीन यहाँ से जल्दी निकल जाएगी, कहने का मतलब ये है। तो यदि ये जल्दी निकल जाएगी इसका मतलब जो थर्ड वाली एल्कीन है ये फास्ट बनेगी, तो सबसे फास्ट कौन बनेगी, फर्स्ट। इन दोनों में से कौन जीत गया, ब्रोमीन वाला, ब्रोमीन जल्दी बाहर भाग जाएगा, तो उसके बाद आएगा हमारे पास थर्ड, उसके बाद कौन आएगा हमारे पास सेकंड, और सबसे लास्ट में कौन आएगा हमारे पास फोर्थ। तो देख लीजिए भैया आंसर कहाँ पर है, first third second fourth, first third ना, फर्स्ट थर्ड सेकंड फोर्थ, तो आंसर बी इज करेक्ट। क्या आंसर आएगा, बी इज करेक्ट। तो ऑर्गेनिक को डोंट थिंक ये डिफिकल्ट होती है, बस शर्तें आपको कुछ रूल्स हैं वो पता होने चाहिए और बेसिक जो है ऑर्गेनिक का वो आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो अपने बेसिक को और अधिक स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप रेगुलरली हमारे चैनल jatain classes को विजिट करें, जहां पर ऑर्गेनिक की हर चैप्टर की वीडियो हमने बना दी है। यहाँ पर एल्कीन बनने का जो रूल है वो सेट्ज़ेफ एलिमिनेशन के अकॉर्डिंग हम करते हैं। तो यदि अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe our YouTube channel JATAIN classes और बने रहें हमारे साथ। Thank you.